आपके बहुत सारे वीडियो बना चुके हैं उसके अंसर्स हैं हाँ कुछ वीडियो पुराने हो चुके हैं तो उनको नए उसके साथ में नए concept के साथ में हम remake करेंगे लेकिन जो latest बने उसमें आपके बहुत सारे questions और डी cover कर चुके हैं आपको याद है कि लास्ट जो है कल रात को संडे नाइट को मैंने आपको कुछ report sent किया था regarding the auto numbers तो आज जो है auto numbers ने auto sector ने nifty को rise किया उसके उपर से reality था उसके साथ साथ में हमारे जो है energy stocks भी है क्यों क्योंकि क्या हुआ है कुछ companies ने अपने debt clear किये है almost by 25% जिसमें टाटल स्टील का नाम है, Reliance का नाम है, BPCL है, IOCL है इस तरह से जब उन्होंने अपने debt कम किये है तो उन company की जो value है और बढ़ गई है और उनकी जो position है और strong हो गई है market में, तो market का outlook positive देख रहा है और इसी वज़े से आज market ने अच्छा rise किया है, अलाकि अगर मैं आप से कहूं कि आज market ने 111 points gap of open किया है, उसके बाद 122 points में ही close किया है, तो generally 11 point का यह ज़्यादा हमें rise देखने को मिला है, लेकिन अब nifty 16,000 से just 1% नीचे है और फिर से यह जो game है 21 DMA का वो चालू है, उसके बाद फिर से rise किया, फिर से follow up, फिर से rise किया, आज वापिस से फिर से उसने उसको regain करके उसके उपर ही close किया, हाला कि जो candle आप देख रहे हैं, यह bullish candle है और यह market के sentiment को bullish दिखा रही है, लेकिन अभी भी market का जो resistance है, वो 15,880 के around ही है, हाला कि इसन अपन गया है, लेकिन कभी-कभी support temporary होता है, उसके immediate break होते ही, फिर से resistance के तरह काम करना शुरू कर देता है, और फिर से fall कर जाता है, तो कल हमें क्या करना है, market का थुरा सा broader outlook मैं आपको Sunday की वीडियो में बता चुका हूँ, जो आज मंडे का वीडियो था, जो हमने कल बनाया तो अगर आपको broader outlook देखना है, तो वीडियो को थुरा सा आगे करके, nifty का broader outlook चेक कर लेजेगा, फिलाल हम पूरे week में फिर से जो है, immediate या आप कह सकते हैं, instant वाले levels को चूज करेंगे, और फिर से हम अगले जो मंडे का वीडियो होगा, उसमें फिर से हम एक broader outlook आपके लिए लेकर आएंगे, फिलाल अगर आपको nifty system buy करना है, तो आप 15900 के उपर buy करेंगे, ये तो हमारा already support बन चुका है, अब ये support retain करे, ये maintain रहेगा, तो जैसे ही nifty 15900 के उपर trade करती है, कम से कम उसको 10 मंदरा में trade करने दीजेगा, और हर बार मैं आपसे कहता हूँ कि लगातार ज जो है positive मिले, दोनों तिनों candle जो है आपको green मिले और वो positive candle हो, तो आपको buy में enter करना चाहिए, otherwise उनमें से एक भी candle अगर negative है, चाहिए वो green ही क्यों ना हो, लेकिन वो negative भी हो सकती है, उसकी वज़े से आपको वहाँ पे loss भी हो सकता है, तो please make sure when you are waiting, then you also focus on the candles also, हमें इसके उ होंगा आप से की 15, 850 को आप जो है उसके नीचे sell किजिएगा और इसके उपर, लेकिन कभी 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 क्या होगा, market अगर 900 की उपर आती है, वापस से अगर जाके 880 पर resistance face करे और फिर गिरना शुरू करे, तो आप यहाँ भी sell कर सकते हैं, आपके पास 30 point extra हो जाएंगे, ले market नीचे ही जा रही है और उसके लिए आप वेट करेंगे 15, 850 का, इसके उपर आप जो इसके नीचे sell करेंगे और इसके उपर आप buy करेंगे, third मैंने आपको बता दिया कि अगर वो flat open करके नीचे आगर resistance face करती है, तो आप यहाँ भी उसको pick कर सकते हैं, so that's in nifty, अगला trade हम support check करेंगे, तो 34, 800 का resistance है, यह आपका resistance आगया, तो जैसे आपको यह पता चला कि 34, 800 का resistance है, तो आपके लिए आसान हो जाता है, किसी जो है stock में enter करना, तो bank nifty में अगर आप 34, 800 को break कर देगा, तो जैसे उसको break करता है, 10 मिंट आप वहाँ stay कर जाएगा, तब आप उसमें buy क कर पाएंगे, अबाव 34, 800, लेकिन support कहाँ इकल के आएगा, 34, 650 का, कुछ time पहले आप देखी रहे हैं, लेकिन उसमें आप 600 ले लिजेगा, क्योंकि bank nifty थो ज्यादा volatile है, तो आपको थोड़ा सा movement के लिए space देना पड़ेगा, अगर वो नीचे गिर के 600 पे support लेता है, तो आ आप यहां भी buy कर सकते हैं, वापिस स्कूल्टा करते हैं, कि अगर वो 34, 800 पे resistance phase करेगा, तो आप उपर से sell करेंगे, और अगर वो नीचे ब्रेक कर देता है, आप 650 को यह 680 को break करने के बाद में वहीं पर trade करता है, तो वहां भी आप sell कर सकते हैं, और यही levels में आपको level for certain period. Second, if you will get entry after such a big move, there must be no entry, because by the time you will get the entry, the stock movement might get exhausted. So, here no trade, if in case you still get a trade here, then again it gave a big red candle and you might can exit in a 1 point loss, you do not need to get your stop loss hit here. The next one is Tata Steel, a comfortable shell below 1425 and that was here and from here you got almost a hit of second target on the shell side. Then we have Glenmark, as I said, if you know about open is equal to high, then the trade was excellent, from high you got almost fall of 12 points, otherwise no trade as per the levels which I provided you. The next one is IGL, in IGL 562, 553, so 562 never got achieved and 553 was somewhere here and that too after such a big move, when you get your trades, they should be noted because the stock might got exhausted after such a big move. Friends, अगर आप ट्रेडिंग को secondary source of income बना चाहते हैं और आगे चलके primary source of income, then you must know all about the technical analysis, आपको trend का पता होना चाहिए, buy का पता होना है, demand supply का पता होना चाहिए, support resistance market कहां ले रही है, कब आपको future option trade करना चाहिए, when to exit from, so that आपको ज्यादा लॉस नहीं हो, how to find and trade swing trades, अगर time कम है, तो आपको option से कैसे पैसे बनाना चाहिए, यह सब knowledge आपके पास में होना बहुत ज़रूरी है, and in case, you want to learn all these things, then we do provide technical training for which you can WhatsApp and inquire further for our training programs. Intraday में हमारा first pick रहेगा, Lupin, कल मैंने आपको Glenmark दिया था, और मैंने आपको reason भी बताया था, कि pharma sector weak नहीं है, उसमें strong profit booking आई है, तो जिसने भी उपर sell किया है, वो वापस से नीचे आके re-enter करेगा, लेकिन क्या हुआ, Glenmark gap अप हुआ, वहीं से नीचे गिरा, तो शायद हमें trade ना मिला हो, अगर आपने open to high concept use किया होगा, तो definitely otherwise no trade, उसी reason के चलते वे, मैं आपको आपको आज loop in provide कर रहा हूं, कि फिर से ज तो कल अगर loop in इस level के उपर trade करना शुरू कर देता है, तो एक अच्छा buy बनेगा, जिसमें हमारा target भी अच्छा निकलेगा, maybe as good as 1160, लेकिन अगर इसको यहीं resistance face करना है, तो वो हमारे एक अच्छा sell भी लेकर आएगा, इसलिए हमने loop in को pick किया, तो हमारा पाफ दो reason हो जा और pattern provide कर रहे हैं, जो है dark cloud cover, तो once again rule दोनों का almost same है, इसमें भी अगर यह अपने low के निचे trade करता है, low को break करता है, और उसके निचे थोड़ दे trade करता है, और 2-3 bearish candle बनाता है, तो यह माना जाएगा कि यह pattern active हो गया, उसके बाद comfortably stock fall करेगा, लेकिन अगर उसने अपने low को break नहीं किया, यह candle लीचार वापिस चला गया, और वहीं पर hold किया अपने आपको, तो यह pattern अभी active नहीं हुआ है, और फिर से आपको इसमें buying देखने को मिल सकता है, वैसे भी FMCG sector काफी अच्छी bullish movement दे रहा है, तो अगर यह profit booking नहीं आई तो वापिस हमारे लिए, आच्छ वाउसा profit booking आ रहा है, प्लस हिंडाल को ने दोना दिन 442 को hold करके रखा हुआ है, इसका मतलब यह level हमारा बन जाता है support, अगर इसको break करता है support और वहीं पर थोड़ी दे रुख जाता है, तो हमारे लेक अच्छा sell लेके आएगा, जैसे आज आपने टाटा सील में देखा, ज sell लेके आया, once again अगर ये break हो जातो एक अच्छा sell आएगा, लेकिन अगर इसमें अभी भी थोड़ी सी bullish moment बाकी है, तो यही level यहाँ पर bounce back भी होना चाहिए, और यहीं से उसको rise करना चाहिए, अगर वो rise करेगा, तो वापस से target इसका बढ़ा रहेगा, I think at least 460 का target या 465 का target है, तो definitely आपको कली देखने को मिल जाएगे हैं हिंडायल को, अगला trade हमारे पास है, वो है रेमको सिमेंट, रेमको सिमेंट में क्या हुआ है, एक बड़ा सा fall आया on the result day, उसके बाद काफी इच्छी recovery करी, लेकिन आज फिर से उसने जो last candle है, वो एक bearish candle बनाया है, without breaking the high of the previous candle इसका मतलब यह हमारा current resistance की तरह काम करेगा, फिर रूल सेम रहते हैं, बार बार रिपीट करता हूँ, ताकि आपको confirm हो जाए कि, we don't have secret methods to identify the stocks, तो जैसी stock इसके उपर चला जाता है, तो हमारे लिए एक अच्छी buy लेकर आएगा, बैस उसको वहाँ थोड़े stay करना चीए, औ और अगर वहीं पर वो resistance phase करता है, तो यहीं पर आपका sell भी बन सकता है, और अगर वो अपने closing की नीचे trade करेगा, तो भी आप उसको sell कर सकते हैं, तो भी आप उसको sell कर सकते हैं, तो that's in RAM को सकते हैं, जाने से पहले channel को subscribe करना, video को like करना मत भूलेगा, description box में कुछ links available, जिनक का आप उसकते हैं, और for any kind of training inquiry, you can WhatsApp on these number for further information. A disclaimer guys, that all these videos which I created for education purposes, if you are taking into my recommendation, do consult with your financial advice before taking those, take care, have a nice day.